जबलपुर में मनोरम दृश्यों की कमी नहीं है। यहाँ ऐसे ऐसे टूरिस्ट प्लेसेस हैं जिन्हें देखने के लिए दुनिया के कोने कोने से सैलानी आते ही रहते हैं। एक ऐसा ही शानदार टूरिस्ट प्लेस है जबलपुर का मदन महल की पहाड़ी क्षेत्र। मदन महल की पहाड़ी से पूरा जबलपुर का नज़ारा आप देख सकते हैं। यहाँ पर रानी दुर्गावती जी का ससुराल हुआ करता था और आज भी यहाँ पर कुछ अवशेष आपको देखने मिल जाएंगे। बताया जाता है कि इस किले का निर्माण गोंडवाना कालीन शासकों ने तेरहवीं शताब्दी में कराया था। मदन महल की पहाड़ी की सैर करने के लिए कम से कम 200 से 250 सीढ़ी चढ़ करके ऊपर जाना पड़ता है। मदन महल की पहाड़ी के ऊपर गुफा में एक प्राचीन शिवलिंग भी स्थापित किया गया है, जिसकी सावन में पूजा करने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। ऐसा कहा जाता है कि इस किले के निर्माण के दौरान एक तालाब का भी निर्माण कराया गया था, जो कि अब दलदल में बदल चुका है। इस किले को देखने के लिए सुबह से शाम तक लोगों की भीड़ लगी रहती है। जो भी जबलपुर शहर आता है वो कुछ चुनिंदा टूरिस्ट प्लेसेस में से मदन महल के किले को ज़रूर घूमता है। आप यहाँ से देख सकते हैं पूरे जबलपुर का नज़ारा आपको देखने को मिलेगा मदन महल की इस ऊंची पहाड़ी से। बहुत ही दुर्गम और बहुत ही अच्छा दृश्य है। आप भी जबलपुर आएँ तो ज़रूर देखें मदन महल क्षेत्र में स्थित ये मदन महल की पहाड़ी।
दोस्तों, मेरा नाम शुभी तिवारी है और यहाँ मैं ना आज पहली बार आई हूँ, लेकिन ना मुझे इतना अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके, मतलब बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा है और ये बहुत ही अच्छी टूरिस्ट प्लेस है। मतलब अगर आप जबलपुर में रहते ना तो आपको यहाँ पे ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे। अभी किला थोड़ा बनने में है, मतलब अभी थोड़ा बहुत उसमें काम चल रहा है, लेकिन अभी आप यहाँ का व्यू भी देखेंगे ना तो बहुत अच्छा व्यू आता है यहाँ पे। और ना यहाँ पे सब कुछ बहुत अच्छा लगता है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ भीड़ भी रहती है। तो मैं तो पहली बार आई हूँ और मैं सजेस्ट करूँगी कि आप भी आएँ यहाँ पे ज़रूर, बहुत ही अच्छा लगता है। Thank you.